हेलो गाईज, वेलकम डू माई यूट्यूब चैनल, हम लोग रैंडम फॉरेस्ट पढ़ रहे थे और हमने लास्ट वीडियो में हाइपर पैरामीटर के बारे में पढ़ा, अब हम लोग इस वीडियो में एक कोड एक्जाम्पल के थू समझेंगे कि रैंडम फॉरेस्ट को आ हाट डिजीज का डेटा सेट, बहुत फेमस है कागल से मुझे मिला, उसके उपर रैंडम फॉरेस्ट अप्लाई करेंगे, और इस वीडियो क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम, ओके, सो हम लोग कुछ इंपोर्ट ले ले रहे हैं, डेटा सेट को इंपोर्ट कर लिया, और यह र बताया जा रहा है कि उनको हार्ट डिजीज है या नहीं है, ठीक है, और हमें इन इन इंपुट्स के लिए प्रिडिट करना है कि पेशन को हार्ट डिजीज होगा या नहीं होगा, ठीक है, सो सबसे बहले मैंने क्या किया, मैंने X और Y एक्स्ट्राक्ट कर लिया इस डेटा स बनाया और उसको model पर train करके accuracy निकाला and it was coming out to be 0.85 ठीक है अगर आप इसको और दूसरे algorithms के साथ compare करो let's say इस point पर अगर मैं gradient boosting classifier ले लूँ जो कि हमने भी पढ़ा नहीं है बट आप सेम तरीके से use कर सकते हो SVM से अगर मैं SVC ले लो और linear model से logistic regression ले लो तो मैं comparative study आपको दिखा सकता हूं कि random forest कहां पर stand करता है और भी हम algorithms ले सकते हैं बट आइगेस इतने से मेरा point clear हो जाएगा सो इस point के वाट आई विल दो इस आई विल क्रिएट ग्रेडियंट बूस्टिंग classifier का object आई विल क्रिएट SVC का object और आई विल क्रिएट logistic regression का object और हम क्या कर सकते हैं हम सभी के उपर यह same code run कर सकते हैं gradient boost and you can see gradient boosting जो खुद में बहुत अच्छा algorithm है उसका accuracy काफी नीचे आ रहा है random forest से let's see SVM का क्या हालत है SVM शायद थोड़ा better perform करेगा although हमने कुछ tuning किया नहीं है so you never know see और भी जादा खराब आ रहा है और let's see logistic regression के क्या हाल है so LR LR और यह काफी बढ़िया दे रहा है point dated तो most likely data फ्रोड़ा linear होगा internally शायद इसलिए but मैं आपको बस यह बताना चाहता हूँ कि आप किसी भी problem में directly straight out of the box अगर random forest apply करोगे वो हमेशा top two three algorithms में रहता है हमेशा उसका performance हमेशा ही बढ़िया रहता है यह demonstration I guess आपको यह clear दिखा सकता है ठीक है so now obviously यह सिर्फ हमने train test split एक बार किया है तो उसके हिसाब से accuracy निकला है हमने इसको cross validate नहीं किया है तो अगर आप cross validate करोगे तो accuracy थोड़ा घट जाता है you can see कि 0.82 हो गया क्योंकि मैंने 10 बार यह same काम किया और फिर average निकाला तो यह थोड़ा ज्यादा accurate representation है same चीज़ जब आप logistic regression के साथ करोगे तब भी 88 परसेंट नहीं रहेगा वह घट जाएगा लाइक यहां पर घट करके 0.82 हो गया जो कि पहले 0.88 था तो you can see जो cross validation लगाने के बाद आपका result आ रहा है for both random forest and logistic regression more or less same ही आ रहा है ठीक है अब आप क्या कर सकते हो कि आप random forest का performance थोड़ा सा और improve कर सकते हो अगर आप उसका hyper parameter tuning करो क्योंकि अलग-अलग hyper parameters है उनकी values को adjust करने से ऐसा हो सकता है कि आप model के performance को improve कर पाऊँ so मैंने क्या किया मैंने max samples बोलके जो hyper parameter था कि कितने number of rows जाएंगे हर decision tree के अंदर उसको मैंने tune किया मैंने 75% rows दिये और ऐसा करने से मेरा accuracy काफी बढ़ गया था 0.90 हो गया था यह same चीज़ अगर मैं cross validation के through करो तो अगर मैं यहाँ पर लिखो random forest और यहाँ पर मैं लिखो max samples 0.75 तो 0.82 आ रहा था पहले अब वो 0.84 हो गया so the only problem is कि random forest में around 25 hyper parameters हैं तो मुझे कैसे पता चलेगा कि हर parameter का सबसे सही value क्या होगा तो इसका solution एक ही है और वो है hyper parameter tuning और hyper parameter tuning करने के लिए आपके पास अलग-अलग तरीके होते हैं उन में से जो सबसे famous तरीका है वो है grid search cv so वहाँ पर आप क्या करते हो आप अपने हर hyper parameter को अलग-अलग values दे देते हो जिनके लिए आपको test करना है मैंने n estimator as in कितने decision trees use होंगे उसके लिए मैंने चार अलग values दे दी फिर मैंने max features as in कितने columns मिलेंगे हर decision tree को उसके लिए अलग values दे दी max depth कितना रहेगा हर decision tree का उसके लिए अलग values दे दी और फिर max samples कितना रहेगा उसके लिए मैंने अलग values दे दी अब होगा क्या कि हर particular combination के लिए एक random forest train होगा so total कितने combinations train होंगे you can see 4 multiplied by 3 मतलब 12 12 multiplied by 3 36 36 multiplied by 3 108 combinations so हम क्या कर रहे है हम 108 different random forests train करेंगे ठीक है this is the strategy इसको grid search बोला जाता है क्योंकि ये grid की तरह है अभी अगर आप चार parameters को tune कर रहे हो तो आप एक four dimensional grid हो four dimensional table हो और आप उस table की हर value के लिए अपने random forest को train करोगे तो आपने सबसे पहले ये train कर लिया उसके बाद आप एक dictionary form करते हो parameter grid बोलके यहाँ पर आप exactly वो values देते हो वो hyper parameter का value देते हो नाम देते हो sorry और यहाँ पर उसका value देते हो और यह रहा मेरा parameter grid ठीक है ये dictionary अब एक object बना रहा हूँ मैं random forest का और फिर मैं model selection से grid search cv को import कर रहा हूँ यहाँ पर आपको 4-5 चीज़े provide करनी है पहला कौन से algorithm को आपको run करना है random forest इसको run करना है next parameter grid बताओ क्या-क्या options के उपर train करना है वो हमने बता दिया उसके बाद cross validation तो मैं बोल रहा हूँ कि यह जो पूरी चीज है जो आप 108 random forest को train करोगे उसको 5 बार train करो हर random forest को 5 बार train क क्योंकि उससे क्या होगा आपका cross validation हो जाएगा और आपको accurate results मिलेंगे वर्बोस से आपको output दिखेगा during the process और end jobs minus one करने से मेरे machine के सारे course में use करूँगा process थोड़ा fast हो जाएगा क्योंकि आप अगर इतने सारे models train कर रहे हो तो process slow होगा right तो अब मैंने इस code को run कर दिया अब इस line में सबसे important काम होगा model train होगा so उसको आप जैसी run करोगे देखो बोल रहा है fitting five folds for each of 108 candidates totaling 540 fits so in short 540 different models train हो रहे हैं अभी behind the scene अब अगर ये data बहुत बढ़ा होता तो बहुत जादा time लगता but ये data set छोटा है इसलिए हो गया और ये आपको हर बार का summary दिखाई दे र करना है कि best parameters क्या है तो आपको बस लिखना होता है RF grid dot best parents और ये आपको एक summary में बता देगा max depth none रखने के लिए max features 0.2 रखने के लिए max samples 0.75 and estimators 20 रखने के लिए 20 decision trees रखने के लिए और ये आपका best score 0.83 this is your best score ठीक है so that is how you do grid search CV on top of random forest ठीक है अब एक और चीज होती है जिसको हम बोलते है random search CV actually इसको randomized search CV बोलते है so इसमें क्या होता है कि यहां पर आपके पास 108 combinations हो गए अब अगर यह बहुत बड़ा data set हो या फिर आपको और जादा hyper parameters को train करना हो तो grid search CV थोड़ा सा slow हो जाता है और आपको बहुत time लगता है model को train करने में randomized search CV क्या करता है कि वो randomly 108 अगर आपके पास options है तो उसमें से randomly 10, 15, 20 को select कर लेगा और अपने हिसाब से randomly वो सारी चीज़ को perform करेगा तो यहाँ पर मैंने क्या किया एक दो और additional parameters add कर दिया जैसे bootstrap min sample split min sample leaf मैंने और जादा hyper parameters use किये यह मेरा parameter grid है फोड़ा इस बार बड़ा है मैंने फिर randomized search CV को बुलाया यहाँ पर मैंने सब कुछ same रखा as it is और इसको जब train किया तो you can see fitting 5 folds for 10 candidates in short इसने किया randomly 10 candidates को ही उठाया बाकि सब को छोड़ दिया तो this process is much faster although इसमें आपको best results नहीं मिलते हैं बट आपको जल्दी answer मिल जाता है तो अगर in short आप बहुत बड़े data set के उपर काम कर रहे हो जैसे यहां पर देखो आपका answer आ रहा है सिर्फ 0.81 clearly इससे better answers छुपे हुए हैं बट हम वो निकाल नहीं सकते क्योंकि randomized search में क्या होता है आप randomly select करते हो ठीक है तो हो सकता है आपको best answers ना मिले तो आपके दिमाग में question आ रहा होगा फिर मैं randomized search cv क्यों use करोगा answer is जब भी आप बहुत बड़े data set के ओपर काम कर रहे हो और आपको खूब सारे hyper parameters को tune करने है in that case आप randomized search cv use करोगे क्यों क्योंकि randomly select करके यह आपको अच्छे result दे भी सकता है अगर आप grid search cv use करोगे बहुत बड़े data set के ओपर तो आपको उतना बढ़िया result हो सकता है मतलब बढ़िया result तो मिलेगा अगर आप enough time दो तो आपको बढ़िया result मिलेगा लेकिन time बहुत जादा लग जाएगा मतलब बहुत जादा depending on the data set तो in short summary में grid search cv आपको तब use करना है जब आपके पास कम data है और जो algorithm आप use कर रहे हो उसमें कम hyper parameters है बट अगर आपके पास बहुत ब perfect result दे देता है कम time में ठीक है तो I hope आपको यह पूरा discussion समझ में आया thanks for watching